कपड़े जो है ना वो अच्छे से सूख गए हैं, यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, अब कपड़ों को जो है ना बारी आती है धूप में डालने की। वो कपड़ों को धूप में डालना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि कपड़े जो है ना धूप में डालने से अच्छे से प्रॉपर तरीके से सूख भी जाते हैं। वैसे ये कपड़े सूख चुके हैं, बिल्कुल भी इसमें एक भी बूंद पानी नहीं।
Hey guys, welcome back to my another video. Washing machine के ढेर सारे वीडियोस मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो जो है ना काफ़ी ज़्यादा यूजफुल सभी लोगों को लग रहे हैं। मोस्टली लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि आप washing machine के और ज़्यादा वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड करें। तो अगेन मैं एक और वीडियो washing machine का लेकर आई हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो में बने रहिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि ढेर सारे कपड़ों को थोड़े से वॉशिंग पाउडर के साथ और थोड़े से मतलब बहुत कम टाइम में, बहुत कम पानी में आप कैसे धुल सकते हैं। तो
ये है semi automatic washing machine जो कि Intex की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये छोटी वाली है, इससे एक बड़ी वाली भी आती है। सभी washing machine में कपड़े धोने का प्रोसेस जो है ना वो सेम ही रहेगा। Semi automatic washing machine की मैं बात कर रही हूँ। तो चलिए कपड़े धोना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये जो washing machine है ये छः से सात साल पुरानी है और इस washing machine को मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ, फिर भी ये ख़राब नहीं होती है, एक बार भी अभी तक ख़राब नहीं हुई है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दूँ पानी का लेवल हमें कहाँ तक लेना है। पानी जो है ना हम बाल्टी से भी डाल सकते हैं और नली से भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम वॉशिंग वाले सेक्शन में पानी को फिल करेंगे और उसके बाद जो है ना हम इसमें डालेंगे ढेर सारा डिटर्जेंट। मतलब कपड़े अगर ज़्यादा हैं तो ज़्यादा सा डिटर्जेंट हमें यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं एक बॉटल में डिटर्जेंट को फिल कर लेती हूँ और उसके बाद जो है ना बॉटल से ही मैं डालती हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अच्छे खासे क्वांटिटी में जो है ना वॉशिंग पाउडर डाल दिया है, क्योंकि कपड़े जो है ना काफ़ी ज़्यादा धुलने को हैं। तो यहाँ पर जो वॉशिंग वाला सेक्शन है उसका जो जो बटन है ये ऊपर है। यहाँ पर मैंने 15 मिनट के टाइमर के साथ इसको सेट कर दिया है और मशीन को कर दिया है ऑन। अब देखिए वॉशिंग पाउडर जो हमने डाला है वो जो है ना अच्छे से घुल जाए, उसके बाद हमें कपड़े डालना स्टार्ट कर देना है। तो सबसे पहले हम डालेंगे लाइट कलर के कपड़े, जो हमारे लाइट कलर के कपड़े हैं या बच्चों के कपड़े हैं। हाइजीन मेंटेन करने के लिए मैं सबसे पहले बच्चे के कपड़े ही यूज़ करती हूँ या फिर लाइट कलर के कपड़े यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बच्चे के 10 से 12 कपड़े जो है ना डाल दिए हैं और इन कपड़ों को मैं अच्छे से धुल जाए इसके लिए मैंने 15 मिनट का टाइमर ऑलरेडी सेट कर दिया है। 15 मिनट के बाद देखेंगे जो है ना कपड़े हमारे कैसे साफ़ हुए हैं। अगर कपड़े 15 मिनट में साफ़ नहीं हो पाते हैं तो अगेन आप 15 मिनट का टाइमर सेट कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। वैसे 15 मिनट सफिशिएंट टाइम होता है कपड़ों को साफ़ करने के लिए।
यहाँ पर अच्छे से जो है ना कपड़े साफ़ हो गए हैं और ये देखिए जो बीप है ना वो आना स्टार्ट हो जाएगा तो उससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा पंद्रह मिनट का टाइमर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। कपड़ों को हम हाथ से निचोड़ते हुए एक बाल्टी में जो है ना निकाल ले रही हूँ। वैसे तो लोग जो ड्रायर वाला सेक्शन है उसी सेक्शन में कपड़ों को धोने का काम करते हैं, बट उसमें पानी का प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा स्लो आता है। इस वजह से मैं जो है ना, मुझे लगता है कि डिटर्जेंट अच्छे से साफ़ नहीं हो पाता है कपड़ों से, इसलिए मैं कपड़ों को हाथ से निचोड़ते हुए जो है ना प्रॉपर तरीके से धुलने के लिए अलग तरीके का इस्तेमाल करती हूँ, जो कि आपको नया तरीका लगता होगा। वैसे तो लोग washing machine में ही कपड़े धुलने का, सुखाने का, फलोने का काम करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा साबुन और पानी बचा हुआ है इसमें हम डाल देंगे हमारे दूसरे कपड़े जो कि हम रेगुलर यूज़ करते हैं और हमारे डार्क कलर के कपड़े होते हैं। तो क्या है कि हमारा डिटर्जेंट और पानी भी सेव हो जाएगा और हमें ज़्यादा साबुन की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। निकाले हुए कपड़ों को अब हम बाल्टी में डालकर अच्छे से फलोते जाएंगे, साथ साथ में कपड़ों को उल्टा भी करते जाएंगे ताकि साबुन वगैरह अच्छे से साफ़ हो जाए और इसमें जो है ना बिल्कुल भी साबुन ना रहे। अगर थोड़ा सा भी साबुन रह जाता है तो क्या है ना कि बच्चों को और हम लोगों को रैशेज़ वगैरह होने के चांसेस हो जाते हैं, खुजली वगैरह हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शर्ट जो है ना ऑलरेडी इतनी ज़्यादा साफ़ हो चुकी है कि हमें ब्रश वगैरह चलाने की या हाथ से मसलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। प्रॉपर तरीके से कपड़े साफ़ हो जाते हैं। काफ़ी सारे लोगों को ये लगता है कि कपड़े जो है ना washing machine में कम साफ़ हो पाते हैं, अलग से हमें ब्रश चलाने की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सभी कपड़ों को फलोने के बाद अब बारी आती है कपड़ों को सुखाने की। तो कपड़ों को सुखाने का जो प्रोसेस है, आप चाहें तो अगर आपके यहाँ धूप डायरेक्ट आती है तो आप धूप में भी डाल सकते हैं। इस सेक्शन में हमें कपड़ों को ऐसे फ्लफ़ी करते हुए डाल देना है, सभी कपड़ों को फ्लफ़ी करते हुए डालना है और उसके बाद जो इसका जो प्लेट आता है उससे इसको कवर कर देना है, इसलिए ताकि कपड़े उछले नहीं जब भी स्पिन करें। उसके बाद हमें कप ढक्कन को अच्छे से प्रेस कर देना है और दबा देना है। जो washing machine की नली है उसको कर देना है हमें बाथरूम के साइड और उसके बाद जो ऊपर बटन दिया है उसको हमें घुमा के पूरे टाइमर के साथ सेट कर देना है। अच्छे तरीके से washing machine रिस्पॉन्स करना स्टार्ट कर दी है और जितना भी पानी वगैरह है वो देखिए निकल रहा है। पानी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा साफ़ है, बिल्कुल भी इसमें साबुन फेना वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। It means कि हमारे कपड़े जो है ना प्रॉपर तरीके से अच्छे से साफ़ हो गए हैं, बिल्कुल भी साबुन वगैरह इसमें नहीं है। तो ये देखिए कपड़े, अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कपड़े हमारे किस तरीके के सूख चुके हैं। तो देखिए एक भी बूंद कपड़ों में पानी नहीं बचा हुआ है, कपड़े हमारे प्रॉपर तरीके से सूख गए हैं। अब इन कपड़ों को हम डालेंगे धूप में। धूप में कपड़े डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसलिए ताकि हमारे कपड़े प्रॉपर तरीके से सूख पाए और अच्छे से सूख पाए, उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर मैं वॉइस ओवर इसलिए दे रही हूँ क्योंकि वीडियो जो है ना काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया था, इसलिए मैं वॉइस ओवर देकर इस वीडियो को छोटा <laughs> करके मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ। सारे कपड़ों को मैंने डाल दिया है धूप में, एक से दो घंटे की धूप में आपके कपड़े अच्छे से सूख जाएंगे। धूप में डालना कपड़ों को बिल्कुल भी ना भूलें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि कपड़े हम washing machine में ही धुल सकते हैं, सुखा सकते हैं। वीडियो अगर यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।